इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। vertin 16 टैबलेट को आंतरिक कान के मेनियर रोग नामक डिसऑर्डर की रोकथाम और इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लक्षणों में चक्कर आना, चक्कर आना, कानों में बजना, टिनिटस और सुनने की हानि शामिल है, जो संभवतः कान में तरल पदार्थ के कारण होता है। यह दवा तरल पदार्थ की मात्रा को कम करके लक्षणों से राहत देने में मदद करती है। vertin 16 टैबलेट का अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे बिना तोड़े पानी के साथ निगला जाना चाहिए और हर दिन इसे एक नियत समय पर लिया जाना चाहिए। आपका डॉक्टर यह निर्णय लेगा कि आपके लक्षणों से राहत पाने के लिए सही खुराक क्या है और आपको कितनी बार इसे लेने की ज़रूरत है। आपको इस दवा को कई महीनों तक लेने की आवश्यकता हो सकती है और आपको इसे अपने चिकित्सक द्वारा निर्धारित समय तक लेना चाहिए, भले ही आप बेहतर महसूस करना शुरू कर दें। आम साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, मितली और अपच, डिस्पेप्सिया शामिल हैं। आपको पेट में दर्द और पेट फूलना भी हो सकता है। इस दवा को भोजन के साथ लेने से पेट की समस्याओं को कम करने में मदद मिल सकती है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको पेट का अल्सर, अस्थमा या उच्च या कम ब्लड प्रेशर है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आपको उसे यह भी बताना चाहिए कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की कोशिश कर रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो भी अपने डॉक्टर से बात करें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।